देंजी माकिमा को इतना ज़ादा क्यों पसंद करता है कि वो माकिमा के लिए डॉग भी बन जाता है तो रीजन वड़ा सिम्पल है देंजी बच्पन से ही अकेला रहता था और उसको कभी भी अपमी लाइफ में किसी से अफेक्षन नहीं मिला था और जब डेंजी को माकीमा से पहली बार थोड़ा वत अफेक्शन मिला तो डेंजी ने माकीमा के साथ तुरंत ही अटेच्मेंट वना लिया और डेंजी के टीनेज हार्मोन्स का इसमें वह थोड़ा हाथ था